तो नेक्स्ट मॉड्यूल के अंदर हम डिस्कस करते हैं the rate of effective protection. Previous modules के अंदर हमने ये डिस्कस किया कि किस तरीके से जो टैरिफ रेट है वो अप्लाई होता है किसी कंट्री के अंदर, और जो मेन तीन एक्टर हैं इकॉनमी के, कंज्यूमर, प्रोड्यूसर और गवर्नमेंट, वो उसको किस तरीके से लेते हैं और किस तरीके से उससे इफ़ेक्ट होते हैं। इन that case हमने देखा था कि जैसे ही टैरिफ लगता है कंज्यूमर को अल्टीमेटली लॉस होता है क्योंकि प्राइसेस ज़्यादा होती हैं, और जो गवर्नमेंट है वो गेन करती है in the form of tariff revenues, और जो प्रोड्यूसर हैं उनको भी फ़ायदा होता है क्योंकि उनकी डोमेस्टिक सप्लाई बढ़ जाती है। अब अभी तक जो हमने डिस्कस किया था टैरिफ से रिलेटेड, वो कंज्यूमर और इनडायरेक्टली प्रोड्यूसर को फ़ायदा हो रहा था। अब एक और कॉन्सेप्ट है इससे रिलेटेड जिसको कहते हैं the rate of effective protection. ये प्राइमरीली प्रोड्यूसर साइड का कॉन्सेप्ट है। इसके अंदर इस केस को समझने के लिए ये चीज़ भी समझना ज़रूरी है कि टैरिफ किस तरह लगता है कमोडिटीज़ के ऊपर। अब नॉर्मली कोई भी एक गुड ले लें या कमोडिटी ले लें, उसकी तीन फॉर्म्स होती हैं प्रोडक्शन प्रोसेस के अंदर। या तो वो रॉ मटेरियल की फॉर्म में यूज़ हो रही है, या वो इंटरमीडिएट कमोडिटी है, या वो फाइनल कमोडिटी है, या फाइनल गुड है। तो कंट्रीज़ क्या करती हैं, वो रॉ मटेरियल भी इंपोर्ट करती हैं, देन इंटरमीडिएट कमोडिटीज़ भी इंपोर्ट करती हैं और फाइनल कमोडिटीज़ भी इंपोर्ट करती हैं। क्योंकि इसको समझने के लिए हम ज़रा पीछे चलते हैं कुछ लेक्चर्स, जहाँ पे हमने ये अज्यूम किया था कि आपके पास टू नेशंस हैं और वो दो कमोडिटीज़ बना रही हैं और वो कंप्लीट स्पेशलाइजेशन नहीं करती। It means जिसके अंदर वो कंपैरेटिव एडवांटेज भी रखती हैं या फैक्टर एंडोमेंट्स के अलावा दूसरी कमोडिटी को भी कुछ ना कुछ हिस्सा जो है या उसकी क्वांटिटी जो है वो डोमेस्टिकली प्रोड्यूस की जाती है। और उसके साथ हमने ये भी देखा था, एज्यूम किया था कि आपके पास जो कमोडिटीज़ हैं उनकी क्वालिटी दोनों कंट्रीज़ के अंदर सेम है। That means जो आपकी डोमेस्टिकली प्रोड्यूस हो रही है कमोडिटी वो और जो इम्पोर्टेड कमोडिटी है उनकी जो क्वालिटी है वो सेम है। तो ये हम ऑलरेडी जो है वो अज्यूम कर चुके थे। तो जो बात चल रही थी वो ये थी कि आपके पास जो नेशन है वो इंटरमीडिएट गुड या रॉ मटेरियल के ऊपर भी टैरिफ लगाती है और फाइनल कमोडिटी के ऊपर भी टैरिफ लगाती है। जैसे सपोज़ एक नेशन जो है वो अगर फ़र्ज़ किया वो कपड़ा मंगवाती है बाहर से और एट द सेम टाइम वो कपड़ा डोमेस्टिकली भी तैयार कर रही है, और ये भी एज्यूम किया जा सकता है कि उस कपड़े के अंदर जो वूल यूज़ हो रही है, जो वो डोमेस्टिकली प्रोड्यूस कर रही है नेशन, वो बाहर से इंपोर्ट हो रहा है। तो इन that case एक तो वो केस है कि फाइनल जो कमोडिटी है जिसको हम क्लोथ का नाम दे रहे हैं वो भी डायरेक्टली इंपोर्ट हो रही है फाइनल फॉर्म के अंदर, या जिसको आप फिनिश्ड गुड भी बोलते हैं उस फॉर्म के अंदर, और दूसरा हम वूल भी इंपोर्ट कर रहे हैं और वूल जो है वो इंटरमीडिएट गुड है, उसके ऊपर भी टैक्स जो है वो लगाया जा सकता है। प्रैक्टिस ये है कि जो नेशन फाइनल कमोडिटी जो मंगवाती है उसके ऊपर जो टैरिफ लगाती है उसको हम नॉमिनल टैरिफ बोलते हैं या यूजुअल टैरिफ का नाम दिया जाता है। और बाज़ का क्या होता है कि जो इनपुट के ऊपर जो टैरिफ होता है वो मोस्टली नेशंस की ये ख्वाहिश भी होती है और ऐसा वो करती भी हैं कि वो ड्यूटी फ्री मंगवाती हैं। ड्यूटी फ्री से मुराद है यहाँ पे कि उनके ऊपर कोई टैक्स नहीं होता। तो उसकी रीज़न क्या है? उसकी रीज़न ये होती है कि नेशंस जो हैं वो अपने डोमेस्टिक प्रोड्यूसर को बेनिफिट देना चाह रही होती हैं, क्योंकि डोमेस्टिक प्रोड्यूसर ने वही इंटरमीडिएट कमोडिटी को यूज़ करना है अपनी चीज़ तैयार करने के लिए। तो उस केस के अंदर, और दूसरा ये भी होता है कि नेशंस के ये भी टारगेट होते हैं कि जो एम्प्लॉयमेंट लेवल है उस सेक्टर का वो भी बेहतर रहे या उसके अंदर एम्प्लॉयमेंट रहे। तो नॉर्मली कॉन्सेप्ट जो अगर समझना है इफेक्टिव प्रोडक्शन का, अब इसकी तरफ आते हैं, तो यहाँ पे एक कॉन्सेप्ट समझना ज़रूरी है डोमेस्टिक वैल्यू एडेड का। अब ये बड़ा सिंपल सा कॉन्सेप्ट है, इसको एक एग्जांपल से देखते हैं। एज्यूम करते हैं कि मैं एक कपड़े का यूनिट बना रहा हूँ और यूनिट से मुराद एक सूट सपोज कह लें, और वो 200 का मार्केट में बेच रहा हूँ, 200 डॉलर का। और उस के लिए, सूट को बनाने के लिए मैंने जो इम्पोर्ट की है वूल, वो 120 डॉलर की हुई है। It means कि जो इंटरमीडिएट गुड है उस सूट की, वो मैंने इम्पोर्ट की है। अब 120 की इम्पोर्ट है और जो मैं मार्केट में बेच रहा हूँ कपड़ा या एक सूट, वो 200 डॉलर का है। तो मैंने उसमें कितना एडिशन किया? मैंने उसमें 80 डॉलर का एडिशन किया। इस वजह से इसको कहा जाता है वैल्यू एडेड। उसकी वैल्यू में मैंने इजाफ़ा किया है कितना, 80 का। ऑब्वियसली मैंने वूल बनाई होगी, मंगवाई होगी एंड देन उसके ऊपर प्रोसेस किया होगा, कपड़ा तैयार करवा के स्टिच करवाया होगा, फिर उसको बेचने के लिए और दूसरे जो मेरे प्रोसेस होंगे वो मैंने कंप्लीट किए होंगे। तो जो वैल्यू एडिशन हुई, डोमेस्टिक इस वजह से कहा जाता है इसको कि ये डोमेस्टिकली इसके अंदर वैल्यू एडिशन हो रहा होता है। तो जो डोमेस्टिक वैल्यू एडेड होगा इस एग्जाम्पल के अंदर वो है एटी डॉलर का। तो डोमेस्टिक वैल्यू एडेड को आप ये भी समझ सकते हैं, the price of final commodity minus the cost of imported input, कि जितनी आपको कॉस्ट पड़ी है वो अगर आप टोटल प्राइस में से उस कॉस्ट को माइनस कर दें तो वो आपके पास डोमेस्टिक वैल्यू एडेड की फॉर्म के अंदर आपको नज़र आता है। और जो रेट ऑफ इफेक्टिव प्रोटेक्शन है वो बेसिकली लगाया ही जो है वो डोमेस्टिक वैल्यू एडेड के ऊपर जाता है। वो आगे मैं एक न्यूमेरिकल एग्जांपल के थ्रू एक्सप्लेन करता हूँ कि इसको कैलकुलेट कैसे करते हैं या इसको मेज़र कैसे करते हैं। अब जो चीज़ समझने वाली है यहाँ पे कि हम ये कॉन्सेप्ट क्यों पढ़ रहे हैं, तो जो सिंपल कॉन्सेप्ट पढ़ा था टैरिफ वाला, उसको हमने नॉमिनल टैरिफ का भी नाम दिया है। जो कंज्यूमर होते हैं, डोमेस्टिक कंज्यूमर, वो समहाउ इंटरेस्टेड होते हैं या वो जो देखते हैं वो होता है नॉमिनल टैरिफ। क्योंकि मैं सपोज़ एक कंज्यूमर हूँ तो मैं ये चीज़ नहीं देखूँगा कि जो चीज़ मैं ख़रीद रहा हूँ सपोज़ उसके अंदर इंटरमीडिएट गुड यूज़ हुई है या सारी की सारी डोमेस्टिकली प्रोड्यूस हुई है। मेरे लिए दो कैटेगरीज़ हैं एज अ कंज्यूमर कि ये एक इम्पोर्टेड गुड है जिसके ऊपर बाहर की कोई स्टैंप लगी हुई है या बाहर की किसी नेशन का नाम लिखा हुआ है, दूसरी ये है जिसकी स्टैंप यहाँ की लगी हुई है या डोमेस्टिक वो कमोडिटी है। मैं इसमें इंटरेस्टेड नहीं होऊंगा कि उसके अंदर जो इंटरमीडिएट गुड्स हैं उस फाइनल प्रोडक्ट को तैयार करने के लिए वो कहाँ से इंपोर्ट हो रही हैं। तो एज ए कंज्यूमर मेरे लिए जो इम्पॉर्टेंट है वो फाइनल टैरिफ रेट है जो मैंने पे करना है उस कमोडिटी के ऊपर। जबकि जो दूसरी तरफ प्रोड्यूसर होते हैं वो बेसिकली मोर इंटरेस्टेड होते हैं towards the effective basically protection rate, कि जो उन्होंने वैल्यू एडिशन करना है उसके ऊपर जो टैक्स होता है प्रोड्यूसर उसके अंदर ज़्यादा इंटरेस्टेड होते हैं, क्योंकि प्रोड्यूसर जो बाहर से आई है कमोडिटी वो तो आ गई, अगर वो ड्यूटी फ्री आई है या बहुत लोअर टैरिफ रेट से आई है, जो उनके ऊपर टैक्स लगना है वो उनका जो डोमेस्टिक वैल्यू एडेड के ऊपर लगना है। तो हम नेक्स्ट जो है मॉड्यूल के अंदर इंशाल्लाह इसको एक एग्जाम्पल के थ्रू जो है वो मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा कि इसको कैलकुलेट कैसे किया जाता है।